Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो शिक्षा निदेशालय दिल्ली सरकार द्वारा 11 अक्टूबर 2021 के लिए कार्यपत्रिका है, क्रम संख्या 90, कक्षा केजी के लिए कार्यपत्रिका है। यहाँ विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने शिक्षक या शिक्षिका का नाम लिखेंगे। नमस्ते बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे फेस्टिवल्स यानी कि त्योहारों के बारे में। बच्चों, हम सभी को त्यौहार मनाने पसंद है, आप सभी को भी पसंद होंगे ना त्यौहार मनाने। ये हमारे जीवन में खुशियाँ लाते हैं। त्यौहार मनाते हैं तो हमारा जीवन जो है वो खुशियों से भर जाता है। आइए आज हम त्योहारों के बारे में जानें। तो आज हम कुछ त्योहारों के बारे में जानते हैं। तो देखते हैं, पहला जो त्यौहार है वो है गांधी जयंती। ये हमारा राष्ट्रीय त्यौहार है। अभी हमने 2 अक्टूबर को मनाया है ना। उसके बाद आता है हमारा इंडिपेंडेंस डे यानी कि स्वतंत्रता स्वतंत्रता दिवस जो कि 15 अगस्त को मनाया जाता है। उसके बाद आता है रिपब्लिक डे यानी कि गणतंत्र दिवस जो कि 26 जनवरी को मनाया जाता है। फिर आती है हमारी दिवाली, जिसको प्रकाश का पर्व या दीपों का पर्व भी बोलते हैं क्योंकि इस पे हम दिए जलाते हैं और रोशनी होती है ना। फिर आता है हमारा ईद, ठीक है, इस पर हम मीठी सेवैयाँ खाते हैं ना। फिर आता है हमारा क्रिसमस। क्रिसमस में हम जो ट्री होता है क्रिसमस ट्री, उसको डेकोरेट करते हैं, गिफ्ट्स जो है एक दूसरे को देते हैं। फिर आती है होली। होली पर हम क्या करते हैं, रंगों से खेलते हैं या पिचकारी में पानी भरकर वो एक दूसरे पर चलाते हैं ना। फिर आता है हमारा गुरु पर्व, ठीक है। तो ये इस तरीके से ये हमारे त्यौहार होते हैं। अब देखते हैं तो बच्चों, क्या आपको पता है कि हमारे राष्ट्रीय त्यौहार कौन-कौन से हैं? तो राष्ट्रीय त्यौहार कौन-कौन से हैं? तो वो होते हैं हमारे, एक तो हो गया गांधी जयंती, गांधी जयंती, दूसरा हो गया स्वतंत्रता दिवस, स्वतंत्रता दिवस, और तीसरा हो गया हमारे पास गणतंत्र दिवस। तो ये हमारे क्या होते हैं, राष्ट्रीय पर्व होते हैं। तो ये तीनों नाम जो है वो लिख लेंगे आप अपनी कॉपी में। उसके बाद आता है कौन सा त्यौहार रंगों का त्यौहार के नाम से जाना जाता है? तो रंगों का त्यौहार कौन सा होता है? होली। तो सभी बच्चे यहाँ पर लिखेंगे होली, ठीक है। किस त्यौहार को दीपों का त्यौहार कहा जाता है? तो दीपों का त्यौहार किसको बोला जाता है? दिवाली को बोला जाता है ना। तो ये इसका उत्तर हो जाएगा दिवाली। ईद के दिन कौन सा स्वादिष्ट पकवान बनाया जाता है? तो कौन सा स्वादिष्ट पकवान खाते हैं हम? मीठी सेवैयाँ, ठीक है, सेवैयाँ। ये इस तरीके से इसका उत्तर हो जाएगा। तो ये सभी इस तरह से आप अपनी कॉपी में लिखेंगे उत्तर। आगे देखते हैं।
उसके बाद आता है कि किस त्यौहार को प्रकाश पर्व भी कहा जाता है। तो जो हमारा गुरु पर्व होता है उसको प्रकाश पर्व भी कहते हैं। गुरु नानक देव जी का जन्मदिन जो होता है वो इसी दिन होता है, तो इसको प्रकाश पर्व भी बोलते हैं। ठीक है, तो गुरु पर्व। आपका पसंदीदा त्यौहार कौन सा है? तो सभी बच्चे जो जो आपका पसंदीदा त्यौहार है वो लिखेंगे। जैसे मेरा पसंदीदा त्यौहार है दिवाली, तो मैंने यहाँ पर दिवाली का नाम लिख दिया। ऐसे ही आपका जो भी पसंदीदा त्यौहार है वो आप यहाँ पर लिखेंगे। अब आगे देखते हैं। आइए अब हम नीचे दिए गए त्योहारों को पहचान कर उनका मिलान उनसे संबंधित चित्रों से करें। तो ये नीचे हमें कुछ त्यौहार दिए हुए हैं और ये इन त्योहारों से संबंधित कुछ चित्र हैं। तो सही त्यौहार को उसके संबंधित चित्र से पहचान कर हम मिलाएंगे। तो देखो ये कौन सा त्यौहार सेलिब्रेट हो रहा है, राखी का हो रहा है ना, तो यानी कि रक्षाबंधन, तो इसको हम राखी से मिला देंगे। फिर ये क्या है, ये ईद है, तो ईद का जो है सेवैयां से मिला देंगे। ये होली है, होली का पिचकारी से मिलाएंगे। और ये हमारा स्वतंत्रता दिवस है, तो ये हम इंडिया गेट से हमने इसको मिला दिया। तो इस तरीके से हम इनका मिलान करेंगे। अब आगे देखते हैं। चलिए अब हम अपने घर को सजाने के लिए रंगीन कागज़ों की सहायता से रंगोली बनाने का प्रयास करें। तो आप क्या करेंगे, अपने घर को सजाने के लिए घर में मौजूद कोई भी रंगीन कागज़ है तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं और उससे आप रंगोली बनाएंगे। तो देखिए जैसे इसमें ये बनाकर दिखाई गई है रंगीन कागज़ों का इस्तेमाल करके ऐसे रंगोली। अब अभिभावकों के लिए एक सुझाव रहेगा, विभिन्न त्योहारों के बारे में बच्चों के साथ चर्चा कीजिए। हम हमारे भारत देश में जितने भी तरह के त्यौहार मनाए जाते हैं आप उनके बारे में बच्चों के साथ चर्चा कर सकते हैं। और साथ साथ कोरोना से बचने के लिए अपने हाथों को साबुन व पानी से सभी को नियमित रूप से धोते रहना है। तो आशा आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।